नमस्कार, सामुद्रिक विज्ञान के इस अंक में एक बार पुनः आपका स्वागत है। दोस्तों, मैं हूं भास्करानंद डोभाल और आप देख रहे हैं हस्तरेखा का ये अंक, सामुद्रिक विज्ञान का ये अंक अपने ही पसंदीदा यूट्यूब के चैनल GO vlogs में। एक सुंदर सी मेल हथेली, आप पुरुष जातक हैं और आपकी रियल हथेली मेरे सामने विश्लेषण के लिए आई हुई है। देखिएगा, ये हमारी इंडेक्स की फिंगर है और इसके नीचे का जो ये भाग है इसको हम जुपिटर का माउंट कहते हैं। ये यहाँ पे देखेंगे तो आपकी हथेली में सुंदर रूप से उभरा हुआ है, शानदार इसकी रंगत भी है। ऐसा बृहस्पति पर्वत अगर किसी हथेली में हो तो जो आपकी विद्या है, मानी नॉलेज और आपकी पढ़ाई लिखाई, आपकी संतान है, आपकी पत्नी है, आपका भाग्य है, आपका लक और आपका धर्म है, इतनी सारी चीजों को कंट्रोल करता है। और ग्रह कितने भी नेगेटिव फल दे रहे हों तो भी ये कहीं ना कहीं उन चीज़ों को संभालने की कोशिश करता है और हमेशा अच्छे परिणाम देने की आपके जीवन में कोशिश करता है। और ये आपको पूरे जीवन में, जहां तक मैं देख रहा हूं आपकी हथेली को, आपका जो बृहस्पति है हमेशा आपके लिए अनुकूल रहेगा। आपने अभी तक अपने जीवन काल में जो कुछ पाया है एकमात्र इस ग्रह की वजह से पाया है। क्यों? विद्या है, संतान है, पत्नी है, भाग्य है और धर्म है, इतनी सारी चीजों को ये यहाँ पे कंट्रोल कर रहा है। लेकिन यहाँ बृहस्पति में एक कमी आ रही है। आप बहुत अधिक अनुशासन प्रिय हो सकते हैं तो सामने वाले आपको अभिमानी समझ सकते हैं, इससे आपको थोड़ा बच के चलना होगा। और इस प्रकार का जो बृहस्पति पर्वत है, अगर जन्म कुंडली में इसको देखा जाए तो ये केंद्रवर्ती या लग्न का माना जाता है, ठीक है ना। और हमारे जो महर्षि पराशर हैं वो कहते हैं, किम कुर्वन्ति ग्रहे सर्वा यस्य केंद्रे बृहस्पति। अगर जिसके केंद्र में या लग्न में बृहस्पति बैठा हुआ है तो और ग्रह लाख कमजोर होने पे, लाख नीच अवस्था में होने पे, राहु केतु कुछ भी हो जीवन में, वो भी कुछ नहीं बिगाड़ सकता है। और ऐसा बृहस्पति पर्वत जातक में मजबूत शारीरिक गठन देने की कोशिश करता है, लेकिन मीठा खाने की प्रवृत्ति को ये बढ़ाता है। तो आपको थोड़ा मीठा खाने से भी हल्के रूप में परहेज रखना होगा।
ऐसे जातक के पास बहुत सारे मौके आते हैं, बहुत सारे अपॉर्चुनिटी आती है, बहुत सारी जो है फिर कंफ्यूजन भी ये क्रिएट करता है, ठीक है ना। और खास कर देखिएगा जब बृहस्पति इस प्रकार से आपके जीवन में है और आपका करियर इनके अधीन वाले क्षेत्र में है, जैसे शिक्षा का क्षेत्र है, इंजीनियरिंग का क्षेत्र है, चिकित्सा का क्षेत्र है, मैनेजमेंट का क्षेत्र है, वाणिज्य का क्षेत्र है, कानून का क्षेत्र है, राजनीति का क्षेत्र है। अगर इन क्षेत्रों में आप काम कर रहे हैं या इससे संबंधित क्षेत्रों में आप काम कर रहे हैं या करने की सोच रहे हैं तो आपका करियर हमेशा जो है वेरी गुड स्थिति में रहेगा, शानदार स्थिति में रहेगा और कहीं ना कहीं सुटेबल रहेंगे आप ऐसी चीज़ों में। ये तरक्की देने वाला, उन्नति देने वाला और आप कामयाबी पाएंगे ज़बरदस्त रूप में, इस प्रकार का ये रहेगा। ये बृहस्पति आपका शानदार स्थिति में है, बहुत अच्छी स्थिति में है। अब दूसरा देखो, यहाँ पे बृहस्पति के अलावा यहाँ पे बुध की स्थिति अगर हम देखते हैं, आपका बुध भी शानदार स्थिति में है, आपके अनुसार परिणाम देने की स्थिति में है, बहुत अच्छी स्थिति में है। मनी हर तरह की परिस्थितियों को भली भांति समझेंगे, ऐसी स्थिति ये दे रहा है। अगर आप अपने जीवन काल में योजना बनाकर चले तो बड़ा लाभ आपको होगा। एक और चीज आपका बुध आपको दे रहा है, मरकरी है ये, तो वाणी का ग्रह तो है ही, तो वाणी को बड़ा शानदार रखेगा। तो दूसरा ये पैकेजिंग का मालिक है, आपकी त्वचा, त्वचा बेहतरीन रहेगी, ठीक है ना, कैसा भी हो लेकिन त्वचा शानदार रहेगी, आकर्षक रहेगी जीवन में। तीसरी बात है, ये कहीं ना कहीं भौतिक सुख सुविधाओं को भी देता है व्यक्ति के जीवन में। राजकुमार है ना, तो कहीं ना कहीं जैसा राजकुमार का जीवन होता है ये व्यक्ति को देने की कोशिश करता है। तो जीवन में अभावों की स्थिति नहीं आएगी अगर ये ऐसा रहा तो। और एक और चीज है, जो भी कार्य आप प्रारंभ करेंगे उसे पूरा अवश्य करेंगे और यही क्वालिटी आपको जीवन में बड़ी स्तर पे ले जाएगी। हथेली में बुध का पर्वत आप देखें सही रूप से विकसित अवस्था में है। आप मनोवैज्ञानिक के क्षेत्र में भी माहिर होंगे। सामने वाले व्यक्ति को किस प्रकार से प्रभावित करना है ये आप अच्छी तरह से जानते हैं, ठीक है ना। और व्यापार जैसे कार्यों में भी आप बड़ी सफलता की प्राप्ति करेंगे, ये स्पष्ट दिखाई दे रहा है। इसके अलावा देखें यहाँ पे एक शानदार रेखा भी है।
शानदार रेखा। अगर आप अपने धन को सही रूप से इन्वेस्ट करके चले तो अपने ऊपर डिपेंड रहने वाला व्यक्तित्व आपका हमेशा बना रहेगा और अपनी कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पे आप बड़ी सफलता की प्राप्ति करेंगे। तीसरी बात आप देखेंगे, ये इस तरह से झुका हुआ दिखाई दे रहा है और इस उंगली की तरफ धन कमाने की ललक भी जीवन में जबरदस्त रहेगी, ये स्पष्ट बता रहा है। और यहाँ पे देखिए, इसके पहले पूर्व से ऊपर जा रहा है, ये अत्यंत श्रेष्ठ माना जाता है। ऐसे व्यक्ति अपने जीवन काल में बड़ी सफलता पाते हैं, बहुत बड़ी कामयाबी हासिल करते हैं दो कारणों से। एक तो खुद के बलबूते पे कुछ करने वाला जो गुण है ऐसे लोगों के अंदर बहुत अच्छा होता है, और दूसरा कम्युनिकेशन स्किल्स के दम पे ये लोग बड़ी कामयाबी हासिल करते हैं। अब कुछ चीज़ें प्रैक्टिकल ऐसे लोगों के अंदर ज़्यादा होती है। क्या होती है आप देखेंगे, अगर ये उंगली इस प्रकार से इसके पहले पूर्व तक पहुंच रही हो या ऊपर हो और ये पर्वत शानदार स्थिति में हो और बृहस्पति इस प्रकार से साथ दे रहा हो, ये सोने में सुहागा है। ऐसे जातक या तो आपको उत्कृष्ट व्यापारी दिखेंगे या नौकरी कर रहे हो, चाहे सरकारी हो या प्राइवेट हो, ये लोग अधिकारी लेवल के व्यक्ति होते हैं। जीवन में उच्च वर्ग के ये व्यक्ति होते हैं, श्रेष्ठ और सफल व्यक्ति अपने जीवन काल में ये कहलाते हैं। ये स्थितियों को ये बनाता है, ये इस प्रकार की चीज़ों को दिखाता है और ये बताता भी है। ये है आपकी हथेली की मुख्य चीज़ें। अब आपने कुछ प्रश्न लिखे हैं। आप पहला प्रश्न लिखते हैं, हाउ इज माय करियर, मेरा करियर कैसा रहेगा। करंटली गुड, मानी अभी जो है करंट में बहुत अच्छा है। देखिएगा, जब तक आपका बृहस्पति और आपका बुध आपका निरंतर साथ दे रहा है ना, कभी भी आप चिंता मत करिएगा। जैसे कोई होता है ना कि अपना भाई साथ में खड़ा है, वैसे ग्रह की स्थिति भी होती है व्यक्ति के जीवन में। ग्रहों की स्थिति ऐसी होती है कि अगर एक अच्छा ग्रह, एक बलवान ग्रह आपका विशेष रूप से साथ दे रहा हो तो निश्चित तौर पे व्यक्ति के जीवन में कितनी भी बुरी स्थिति आ जाए, कैसे भी फंस फंसा जाए व्यक्ति, लेकिन उस दलदल से वो बाहर निकल जाता है उस ग्रह की वजह से। और यहाँ पे दो दो ग्रह आपको जीवन में शानदार चीजें दे रहा है, बल्कि तीसरा ग्रह भी दे रहा है जो सबसे महत्वपूर्ण होता है, आपका चंद्रमा, मून, जल तत्व का मालिक है और आपके मन का मालिक भी है। ये मानसिक रूप से आपको जीवन में ज़्यादातर मामलों में बहुत ज़्यादा मजबूत स्थिति में रखेगा।
कॉन्फिडेंस लेवल आपका जीवन में बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि चंद्रमा बेहतरीन है। हाँ, ये जो नेगेटिव ऊर्जा जबरदस्त है आपकी हथेली में ना, ये शरीर में समस्याएँ उत्पन्न करेगा ही करेगा। मानी आपका जो शारीरिक स्वास्थ्य है वो जीवन में प्रभावित ज्यादा रहने वाला है, लेकिन मन पे ज्यादा प्रभाव नहीं पड़ेगा। क्यों नहीं पड़ेगा? क्योंकि चंद्रमा बहुत अच्छा है, कैसी भी शारीरिक समस्या हो मन फिर भी मजबूत रहेगा। और चंद्रमा जितनी अच्छी अवस्था में आपके जीवन में रहे, आपका पाचन तंत्र भी मोटे तौर पर ठीक रहेगा, ये बता रहा है। और इसी की वजह से आगे चलकर आप देखिएगा, चाहे कितनी भी कठिनाइयों में हैं आप, आपका शरीर का हार्मोनल सिस्टम धीरे-धीरे बेहतरीन होगा, बहुत बढ़िया हो जाएगा और उसके कारण आप क्रिएटिव ज़्यादा रहेंगे। माँ होंगी तो माँ का सुख और आशीर्वाद मिलेगा। चंद्रमा हथेली में बेहतरीन है आपका, हमेशा सकारात्मक सोच हावी रहेगी, छल कपट से आप दूर रहेंगे, मन से बहुत खूबसूरत तो हैं, तन से भी आप खूबसूरत अवस्था में रहेंगे। और जैसे जैसे ये चंद्रमा आपका डेवलप होगा, एक खूबसूरत अवस्था में आएगा, आपको जीवन में महिलाओं का सहयोग भी बहुत अच्छे रूप में मिलेगा। ये आपका पहले प्रश्न का उत्तर भी है और आपकी हथेली का विश्लेषण भी है। एक बहुत बड़ी कमी अगर मैं दो कहूं तो कोई अतिशयोक्ति नहीं, आपकी हथेली में है। इसको दूर करना बहुत जरूरी है, ठीक है ना। ग्रह तो अपने मजबूत हैं ही, लेकिन नेगेटिव ऊर्जा है, नजर दोष आपके जीवन में है और बहुत बड़े रूप में है, ठीक है ना। इसको ठीक करना बहुत जरूरी है। अगर आप देखेंगे आपकी हथेली में मकड़ जाला है, जालों का, अगर लेंस से देखेंगे तो पूरा हाथ मकड़ जाला की तरह है। ये नेगेटिव माना जाता है, जिससे आपका कलर भी फेड हो रहा है और इसका सबसे बड़ा प्रभाव पड़ता है आपके मन पे, आपके मस्तिष्क पे। ये जीवन को उलझन में डालने की कोशिश करता है। वो तो यहाँ पे बृहस्पति ठीक है तो ये उतना प्रभाव नहीं दे रहा है जितना ये देता है। कई बार ऐसे में व्यक्ति कंफ्यूजन में आ जाता है, दुविधा में आ जाता है और उसकी जो निर्णय लेने की ताकत है वो क्षीण होने बैठ जाती है। व्यक्ति सही से डिसीजन नहीं ले पाता है कि करना क्या चाहिए और किस तरफ हमें जाना चाहिए। दूसरा इसका प्रभाव आपके स्वास्थ्य पे पड़ता है, चाहे वो शारीरिक स्वास्थ्य हो चाहे वो मानसिक स्वास्थ्य हो, उसमें विकार आने बैठ जाते हैं। ये परेशान आपको करता है। तीसरा इसका प्रभाव आपकी आर्थिक स्थिति पे पड़ता है।
आर्थिक रूप से ये हमेशा आपको बीमार करने की सोचता है, दरिद्रता की ओर धकेलने की सोचता है। वो तो धन का ग्रह मजबूत है तो उतना ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ रहा है, नहीं तो आज तक ये आपको भिखारी बना लेता। जिस तरह से नेगेटिव ऊर्जा है, हंड्रेड परसेंट कह रहा हूं, अगर आपका ये इष्ट ग्रह आपका साथ नहीं देता तो आप जो है वो नहीं होते। जिस प्रकार से ये नेगेटिव ऊर्जा आपके जीवन में डाली गई है, अब मैं खुल के नहीं बताऊंगा क्या है ये, इसका उपाय दूंगा, जरूर करिएगा। आपके जीवन को बिल्कुल खत्म करने की स्थिति की और इशारा कर रहा था ये, लेकिन ये इष्ट ग्रह है आपका और ये आपका वाणी का ग्रह है, आपकी जीवन की शानदार स्थिति का ग्रह है। और ये ग्रह आपकी इन तीन ग्रहों की वजह से, उसमें भी सबसे बड़ा इसका रोल है, आपके जीवन पे बहुत ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ा है। चौथा इसका प्रभाव आपके रिश्तों पे पड़ता है, खास करके दाम्पत्य जीवन का रिश्ता, परिवार का रिश्ता और कुटुंब का रिश्ता। इन रिश्तों का जो चरम सुख का भोग है उसके बीच में ये परिस्थितियां खड़ी करता है, उस चरम सुख का भोग नहीं भोगने देता है। और पांचवा और सबसे बड़ा प्रभाव इसका आपकी डेवलपमेंट और आपकी प्रोग्रेस पे पड़ता है। आपका जो सफलता का स्तर हो जाना चाहिए था वो माइनस की तरफ इसको धकेलता है। अब मैं ये बात कहूँ थोड़ा सा जो रिश्तों वाली बात है ये ठीक है, तो जो दाम्पत्य जीवन का रिश्ता है, परिवार का रिश्ता, इस पे तो ये ज़्यादा प्रभाव नहीं डाल पाएगा, लेकिन जो कुटुंब का रिश्ता है उसको जरूर प्रभावित करेगा। कुटुंब का जो सहयोग आपको मिलना चाहिए उसमें कहीं ना कहीं आज नहीं तो कल ये उस सहयोग को ख़त्म करने की कोशिश करेगा, परिस्थितियां चाहे कुछ भी हो। हाँ, दाम्पत्य जीवन अच्छा चल सकता है, पारिवारिक जीवन अच्छा चल सकता है, फैमिली लाइफ और अपना जीवन, क्योंकि ये इन चीज़ों को कंट्रोल कर रहा है। ठीक, मानी पांच चीज़ों पे असर, मानी जीवन की जो नींव है उसकी जड़ों को खोखला करना और महत्वपूर्ण जीवन को अपने गर्त में समाहित करना। इस चीज को जितना जल्दी हो सके अपने जीवन से निकाल के बाहर करिएगा। अब कैसे करेंगे, इसके लिए एक प्रक्रिया है। आप हमेशा स्नान करते हैं, निश्चित तौर पे करते होंगे। मैं आपको एक छोटी सी वनस्पति स्नान की प्रक्रिया दे रहा हूं कुछ दिनों के लिए, यकीनन आप करिएगा, चमत्कार नहीं होगा, कुछ समय बाद इसका परिणाम आएगा, लेकिन आएगा और बेहतरीन आएगा। आपको रास्ते मिल जाएंगे, ठीक है ना, और उन रास्तों पे चलकर आपका जीवन शानदार स्थिति में आएगा, पीड़ा से छुटकारा मिलेगा। दूसरी बात, वनस्पति स्नान करने के बाद मैं आपको एक दिव्य सूर्य क्रिया दूंगा, शानदार क्रिया है।
मन से करिएगा, चार से छह महीने तक जरूर करिएगा, बहुत बड़ा लाभ होगा। और तीसरा मैं आपको जो है एक दिव्य योग ध्यान क्रिया दे रहा हूं। दिव्य योग ध्यान क्रिया एक प्रकार का प्राणायाम है, योगा है और हम अगर कहा मेडिटेशन है, इसको जरूर करिएगा। इन तीन चीजों को आपको करना है। और एक छोटी सी मैं पूजा दे रहा हूं, मन से करेंगे, आपका जीवन चमत्कारिक रूप से नहीं बदलेगा तो कहना, यकीनन बदलेगा। लेकिन तब बदलेगा जब जिस विधि के अनुसार मैं दूंगा उसी विधि के अनुसार आप चीजों को करेंगे, तब जाके आपके जीवन में परिवर्तन होगा, लेकिन हंड्रेड परसेंट होगा, यकीनन होगा। अब यहाँ पे देखें, ये आपकी बुद्धिमत्ता बहुत शानदार रहने वाली है। एक सुखद जीवन जीने की चाह रहेगी और सुखद जीवन जीने के लिए प्रयत्नशील व्यक्तित्व तो रहेगा। लेकिन किसी न किसी रूप में ये आपके जीवन काल में संघर्ष देने की कोशिश करता है, शुक्र नेगेटिव होना। और कई बार ये ऐसी स्थितियां बना सकता है कि धन हानि हो सकती है। अगर व्यवसाय कर रहे हो तो बड़ा सोच समझ कर करें, व्यवसाय में नुकसान होने की संभावनाओं को दिखा रहा है। और यदि व्यवसाय करते भी हैं तो पार्टनरशिप में ना करें, ज़्यादा अच्छा रहेगा। और एक बात का हमेशा ध्यान रखें कि खूब मेहनत के बाद ही आपके पास धन आएगा। लेकिन बुढ़ापा बहुत शानदार है आपके जीवन में। छप्पनवें वर्ष के बाद का समय आपके जीवन में शानदार आ रहा है। लेकिन आप देखेंगे जब हथेली को मिलाएंगे यहाँ पे गैप भी दिखाई दे रहा है। धन को संचय करके चलें, बुढ़ापे में खर्चीला स्वभाव ज़्यादा रह सकता है, जिसके कारण धन संबंधी जो है प्रॉब्लम आ सकती है, संभावना है। तो अभी से जो है धन को विशेष तवज्जो दे, अच्छी तरह से इन्वेस्ट करके चले तो आपके लिए बहुत अच्छा रहेगा। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी, पीठ का दर्द है, घुटने का दर्द है और कमर की प्रॉब्लम है, इसकी संभावना बढ़ती हुई दिखाई दे रही है। तो इस चीज़ को ठीक रखने के लिए, ये शरीर वगैरह में दर्द की चीज़ें ठीक रखने के लिए योगा है, प्राणायाम है, ये चीज़ जरूर करें। और साथ में आपका स्वास्थ्य बेहतरीन रहे, शारीरिक स्वास्थ्य विशेषकर, तो इसके लिए छोटी सी पूजा दे रहा हूँ, खुद करने वाली, बस आपको थोड़ा सा समय लगाना पड़ेगा सुबह या शाम। यकीन मानिएगा जीवन में बहुत बड़ी तब्दीली आएगी। ये आपकी हथेली है। दूसरा आप पूछ रहे हैं, यही प्रश्न स्वास्थ्य कैसा रहेगा। अभी आपके शोल्डरों में पेन है, दर्द होता है कंधों में, ठीक है ना। और वही जोड़ों का दर्द समझो, ये इसके कारण है और इसके साथ नेगेटिव ऊर्जा के कारण है। तो इसका मैं उपाय दे रहा हूँ। ये उपाय अगर आप करते हैं तो आपका ये वाला ग्रह, ये वाला ग्रह और ये वाला ग्रह इस रूप में है कि आगे स्वास्थ्य से संबंधित परेशानियां नहीं रहेंगी। How is my family future son and wife. देखो परिवार का भविष्य कैसे होगा ये उनकी हथेली से पता चलेगा कि आपका परिवार का भविष्य कैसा रहने वाला है, आपका बच्चे का भविष्य कैसा रहने वाला है, उनके उससे पता चलेगा। लेकिन जिस प्रकार से आपका बृहस्पति है, कहीं ना कहीं आगे चलकर चाहे बच्चे की तरफ से हो चाहे वाइफ की तरफ से हो, निश्चित रूप से शुक्र भी अगर यथा स्थिति में आता है तो ऐसी स्थितियां आएगी कि खुशनुमा माहौल रहेगा जिससे मन प्रसन्न रहेगा। ऐसी स्थितियां ये देता हुआ दिखाई दे रहा है। अब कुछ और चीजों पे चले, देखिएगा आपकी हृदय रेखा इस तरह से आ रही है और फिर हृदय रेखा इस प्रकार से यहाँ पे आ रही है और यहाँ पे एक चिन्ह भी बनता हुआ दिखाई दे रहा है। हृदय रेखा जब इस प्रकार से हो, इस प्रकार से, तो कहीं ना कहीं मैंने जो देखा है, जो समझा है प्रैक्टिकल रूप में, ऐसे लोगों को लव मैरिज नहीं करनी चाहिए। ये लव मैरिज में धोखा खाते हैं, ठीक है ना। और रिश्तों के प्रति विशेष इनको सचेत अपने जीवन काल में रहना चाहिए, ठीक। जहां तक इस त्रिभुज की बात है, ऐसे लोग अपने जीवन काल में ऐसे काम करते हैं तो उनको जो है अच्छा खासा अवार्ड मिलता है अपने जीवन काल में, पुरस्कार की ये लोग प्राप्ति करते हैं। मस्तिष्क की रेखा अगर हम देखें, मस्तिष्क की रेखा पूरी हथेली को पार कर रही है, तो प्रायो बहुत ज़्यादा सोचने वाला व्यक्तित्व आपका है, कल्पनाओं में ज़्यादा रहते हैं। कभी-कभी मन की एकाग्रता भी भंग हो जाती है, लेकिन जीवन में बड़ी सफलता आपको हासिल होगी। लेकिन मन फिर भी बहुत ज़्यादा कल्पनाओं में रहेगा, क्रिएटिविटी बहुत अच्छी रहेगी, यात्राओं का लाभ मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। हथेली में थोड़ा पैसा कम बच सकता है, टिकना थोड़ा मुश्किल हो सकता है, और दूसरा थोड़ा सा मानसिक रूप से उलझन ज़्यादा रह सकती है, तो दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें। यहाँ आपका जीवन की रेखा इस तरह से दिखाई दे रही है जो बेहतरीन है, लेकिन जो प्रारंभिक दौर है ऐसे लोगों का, उसमें कई बार उतार चढ़ाव की स्थिति आती है, कई बार संघर्ष की स्थिति आती है और कई बार यहाँ तक कि अस्थिरता भी आती है, लेकिन फिर भी व्यक्ति संभल जाता है। परिवार के प्रति समर्पण की भावना ऐसे लोगों की रहती है।
यहाँ से देखेंगे तो इस प्रकार से धीरे धीरे बढ़ती हुई करियर और धन की रेखाएँ बढ़ रही है। आगे इसमें बहुत बड़ा इजाफा हो रहा है, ज़बरदस्त लाभ आपको होगा और करियर और धन के मामले में स्टेबिलिटी जीवन में आएगी। एक रेखा इस तरह से है, एक रेखा इस तरह से, दो रेखाएँ हैं। और यहाँ पे अगर हम देखेंगे तो एक दो चतुष्कोण भी है। एक तो कल्पनाशीलता ज़्यादा रहेगी, कैसी भी परिस्थिति आई धैर्य न खोने वाला व्यक्तित्व तो रहेगा। दूसरा अगर हम कहें कि आयु आपकी बहुत अच्छी रहेगी, सफलता जीवन में निश्चित तौर पे इन रेखाओं की वजह से आपको मिलेगी। व्यवसाय इत्यादि या इससे संबंधित कार्य कर रहे होंगे तो बड़ी सफलता, तरक्की दिखाई दे रही है और बोलने के ढंग के कारण भी जीवन में अच्छी खासी स्थिति बनी रहेगी, पैसा कमाएँगे। बृहस्पति अगर चंद्रमा बहुत अच्छा रहा तो इसका नेगेटिव प्रभाव नहीं पड़ेगा। अगर चंद्रमा जब जब कमजोर होगा तो डाइजेस्टिव सिस्टम थोड़ा वीक होगा, पेट से संबंधित परेशानियाँ दे सकता है, इसकी संभावना ज़्यादा रहेगी। यहाँ पे देखेंगे तो निश्चित रूप से जो है ये आपको भाग्यशाली बना रहा है। आगे चलकर कोई भी काम आपका रुकेगा नहीं, कहीं से कहीं व्यवस्थाएँ हो जाएँगी, आपका काम चल जाएगा। ये स्थितियाँ यहाँ पे बता रहा है। खुद की मेहनत और खुद के परिश्रम से ही बड़ी सफलता हासिल होगी। शुक्र का पर्वत अगर देखें तो शुक्र का पर्वत अनबैलेंस है अभी, वो तो बृहस्पति ठीक है तो इसकी वजह से ज़्यादा प्रभाव नहीं पड़ रहा है, नहीं तो ये किसी न किसी रूप में मानसिक परेशानियाँ देता है। बहुत ज़्यादा मेहनत परिश्रम करने के बाद भी व्यक्ति की दृष्टि से पूर्णता नहीं मिल पाती है, कहीं ना कहीं अभाव की स्थिति को दिखाता है। लाख प्रयास करने पर सारे साधन होने के बावजूद भी जो सुख मिलना चाहिए उस सुख में ये कमी रखता है। सब चीज़ से भरपूर हो तो स्वास्थ्य ठीक नहीं रखता है, स्वास्थ्य ठीक हो, सभी चीज़ ठीक हो तो रिश्तों को खराब करता है, और सब ठीक हो तो धन का अभाव रखता है। माने कहीं ना कहीं ये जीवन में सुख को कम करता है। तो इसके लिए दिव्य योग ध्यान क्रिया जरूर करें तो लाभ होगा। निम्न मंगल और उच्च मंगल देखें तो कहीं ना कहीं पराक्रम बहुत अच्छा रहेगा जीवन में, एनर्जेटिक स्वभाव बना रहेगा, जो भी आपसे मिलेगा वो कंफर्टेबल फील करेगा। तीसरी चीज अगर हम बृहस्पति देखें, बृहस्पति को मैंने पहले ही बता दिया बहुत अच्छा है। यहाँ पे जिस प्रकार की चीजें बन रही है आगे चलकर इसका लाभ बहुत अच्छा मिलेगा। शनि भी आपका बहुत अच्छा है, कोई पीड़ा नहीं दे रहा है। सूर्य भी शानदार स्थिति में है, बहुत बड़ी प्रसिद्धि दिलाएगा, इसके बारे में मैंने कह दिया है और इसके बारे में पहले ही बता चुका हूँ।
देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है और उपाय में विधिवत तरीके से लिख करके और ऑडियो के माध्यम से भेज रहा हूँ। आप करने की कोशिश करें, निश्चित ही बहुत अच्छा लाभ आपको अपने जीवन काल में प्राप्त होगा। इस वीडियो में बस इतना ही। एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार।